तो देखिए magadh university का पार्ट थ्री का जो है एग्जाम प्रोग्राम जारी कर दिया गया है, आपका उन्नीस तारीख से एग्जाम होगा। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल बताने वाला हूं। इस एग्जाम प्रोग्राम में जो भी आपका ऑनर्स पेपर है वो उसका कब कब आपका एग्जाम होगा पूरा डिटेल मैं बताऊंगा, किस किस दिन किस किस शिफ्ट में एग्जाम होगा। तो वीडियो को अंत तक देखें। और जो एक जीएस का पेपर होगा ये आपका कब होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं मगध विश्वविद्यालय बोध गया, ये अपडेट जो है दो तारीख को ये जारी किया गया था। और यहाँ पर देख सकते हैं एग्जामिनेशन दो हज़ार उन्नीस से बाईस examination programme of BA BSc BCom part three honours, honours और जनरल दोनों का ही जारी किया गया है। तो पहले आपको क्या करना होगा कि जो भी आपका ऑनर्स पेपर है वो group A, group B, group C और ग्रुप डी से आपको चूज कर लेना होगा। जैसे मान लीजिए कि मेरा जो ऑनर्स है मैथमेटिक्स है, ये हमारा किस में है, ग्रुप बी में, मैथमेटिक्स है ग्रुप बी में। तो अब आपको क्या करना होगा कि नीचे आ जाना है, ग्रुप बी आपको याद रखना है और जो है बी को ढूंढना है, बी कहाँ है, तो बी आपका एक यहाँ है, फिर आपका एक यहाँ है, दो बी, तीन बी, चार बी, तो ये चारों आपको बी यहाँ दिख गए, यानी कि आपको चारों एग्जाम यहाँ पर बी, यहाँ पर बी है तो ये आपका सेकंड शिफ्ट, और यहाँ हम डेट देख लेंगे उन्नीस तारीख को। फिर एक बी यहाँ है तो ये भी सेकंड शिफ्ट, और यहाँ हम डेट देख लेंगे हमारा इक्कीस तारीख को। एक बी यहाँ है तो ये हमारा, ये भी हमारा सेकंड शिफ्ट में है और हमारा ये एग्जाम कब है, तेईस तारीख को। वैसे ही एक बी यहाँ है तो ये हमारा एग्जाम हो जाएगा छब्बीस तारीख को। तो जो भी आपका ग्रुप है, पहले अपने सब्जेक्ट के अनुसार, हिस्ट्री है तो ग्रुप ए, मैथमेटिक्स है तो ग्रुप बी, जो भी आपका सब्जेक्ट है यहाँ से अपना सब्जेक्ट देख लेंगे और उसके अनुसार अपना ग्रुप चूज कर लेंगे। चार ग्रुप है और फिर अपना यहाँ पर ए बी सी डी जो भी है देख लेंगे। और फिर देखिए ये चार, ये चार चार आपके ऑनर्स के एग्जाम होंगे, चार सौ नंबर के ऑनर्स के, ऑनर्स का जो एग्जाम होगा ये इसका चार पेपर होगा। कितना पेपर होगा, चार पेपर और चार सौ नंबर का, चार पेपर चार सौ नंबर का। और एक, एक एक्स्ट्रा जो एग्जाम होगा, सब्सिडरी का तो एग्जाम नहीं होगा, एक एक्स्ट्रा जो एग्जाम होता है वो होता है आपका जीएस। अब जीएस का एग्ज़ाम आपका कौन सा कब होगा, तो देखिए जीएस का एग्ज़ाम जो है ये दो शिफ्ट में ही है, उनतीस तारीख को ही होगा। पहला शिफ्ट में साइंस और कॉमर्स का, पहला शिफ्ट में साइंस और कॉमर्स का जीएस का एग्जाम होगा और दूसरे शिफ्ट में आर्ट्स का जीएस का एग्जाम होगा। तो याद रखिएगा कि आपका जो जीएस का एग्जाम है ये कब होगा, उनतीस तारीख को होगा। उनतीस तारीख को फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट, दो शिफ्ट में आपका एग्जाम होगा जीएस का। पहले वाले में आपको यहाँ पर देख रहे हैं एससी यानी कि साइंस सी ओ एम मतलब कॉमर्स है, और दूसरे वाले शिफ्ट में आर्ट्स का एग्जाम होगा, यानी कि आर्ट्स वाले जि, जिसका भी सब्जेक्ट आर्ट्स है उसका जीएस का एग्जाम होगा। और पहले शिफ्ट में जिसका भी सब्जेक्ट साइंस या कॉमर्स है उनका जीएस का एग्जाम होगा। तो आपके जीएस का जो एग्जाम होगा ये एक पेपर का होगा, ये एक पेपर का होगा और ये हमारा सौ नंबर का होगा। तो टोटल आपको पाँच सौ नंबर का होगा, यहाँ पर 500 नंबर, और जिसमें से 400 नंबर्स का ऑनर्स का होगा और 100 नंबर का आपका क्या होगा, जीएस का, यानी कि जनरल स्टडीज। इसके बाद जो जनरल एग्ज़ाम है, जनरल का एग्ज़ाम है, ये तो उनके जो सब्जेक्ट हैं उनके अनुसार ही होगा। जैसे सब्जेक्ट होगा फिलोसफी, तो यहाँ तक डायरेक्ट लिखा है फिलोसफी का एग्ज़ाम तेईस तारीख को होगा फर्स्ट शिफ्ट में दस से एक के बीच में। अगर मान लीजिए कि आपका जनरल में मैथ है तो मैथ का सेकंड शिफ्ट में होगा दो बजे से पाँच बजे के बीच में। ये मैथ जो है आर्ट्स वाले के लिए और साइंस वाले के लिए मैथ यहाँ है। तो जनरल के प्रोग्राम में कुछ समझना ही नहीं है, आपका जो भी एग्जाम है उसके अनुसार आपका डेट दिया गया है। आपका जो स्ट्रीम है आर्ट्स है, साइंस है, कॉमर्स है, आर्ट्स है, साइंस है, कॉमर्स है, कौन सा है पहले ये देख लीजिए, तब अपना जो है सब्जेक्ट देखिए। आपका स्ट्रीम पहले देखना है। मान लीजिए कि आपका स्ट्रीम आर्ट्स है तो आपको आर्ट्स वाले ग्रुप में ही देखना है कि कौन सा सब्जेक्ट है। ये आर्ट्स के पहला ग्रुप है फर्स्ट शिफ्ट का, फिर आर्ट्स का दूसरा ग्रुप है सेकंड शिफ्ट का। अगर मान लीजिए कि आपका स्ट्रीम साइंस है तो साइंस का ग्रुप है फर्स्ट सीटिंग का ये है, साइंस का ग्रुप सेकेंड सीटिंग का ये है। अगर मान लीजिए कि आपका कॉमर्स ग्रुप में आते हैं तो कॉमर्स का ग्रुप यहाँ पर देखना है और दूसरा कॉमर्स का ग्रुप सेकंड सीटिंग में यहाँ पर देखना है। तो ये सबसे बड़ी अपडेट थी कि आपका एग्जाम जो है उन्नीस तारीख से स्टार्ट हो जाएगा।